नमस्कार साथियों, तो आज है 18 जून 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चले के करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पावर सेक्टर की दिग्गज कंपनी टाटा पावर कंपनी लिमिटेड की शेयर्स के बारे में। आज फिर से एक और बार शेयर साढ़े चार सौ के ऊपर आके क्लोजिंग दिया, लगभग चार सौ इक्यावन रुपये बीस पैसे पे, लगभग zero point five seven percent तेजी के साथ। चलिए छोटा सा एक न्यूज़ है आपके सामने शेयर करूंगा, उसके बाद हम बाकी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो आज यानी 18 तारीख का न्यूज़ है, लगभग बाजार क्लोज हो जाने के बाद चार बज के इक्कीस मिनट का। Tata power set up to 140 plus EV charging point in Mumbai. दोस्तों आपको बहुत अच्छे से याद होगा कि Tata power basically power generation, power supply, power transmission के साथ साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर भी काम करता है। और आज की डेट पे ये खबर निकल के आया कि मुंबई के अंदर कंपनी टोटल 140 से ज़्यादा जो कि चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टॉल कर चुका है, सेटअप कर चुका है, ठीक है, तो अच्छी बात है। बाकी देखिए आज की डेट में हो सकते हैं शेयर में वॉल्यूम बहुत ह्यूज नहीं था, ऑलमोस्ट 65 लैक्स के आसपास टोटल शेयर ट्रेड हुआ, बट डिलीवरेबल परसेंटेज काफ़ी बढ़िया देखने को मिला, 46.83% के आसपास। यानी देखिए शेयर में धीरे धीरे डिलीवरी रेट बढ़ रहा है और शेयर एक बार साढ़े चार सौ के ऊपर सेटल हो गया यानी होल्ड कर गया तो फर्दर ऊपर की तरफ मूव हो सकता है। मैं आपको एक बार चार्ट पैटर्न पे दिखाना चाहूँगा कि बेसिकली साढ़े चार सौ के ऊपर थर्सडे पे भी पहुंच गया था, उसके बाद देखिए फ्राइडे के दिन फिर से नीचे आके क्लोजिंग दिया था, आज फिर से साढ़े चार सौ के ऊपर पहुंच गया। शेयर की ऑल टाइम हाई की बात करें चार सौ चौंसठ रुपये के आसपास है, मतलब शेयर अपना ऑल टाइम हाई से ज़्यादा नीचे नहीं है। तो ऐसे में देखिए सिर्फ एक ही मैं बोलूँगा आपका एंट्री पॉइंट बनेगा। शेयर देखिए अगर साढ़े चार सौ प्लस पे मतलब साढ़े चार सौ के ऊपर अच्छे से स्टेबल हो गया, एकदम से होल्ड कर गया, आपने देखा कि नेक्स्ट दो तीन दिन में शेयर में कोई बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे ऊपर नीचे नहीं हो रहा है, जरूर जाइए, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी, ठीक है, बट शॉर्ट टर्म बेसिस में बाई मत करना, इतना मैं आपको कह के रखना चाहता हूँ। ओके नेक्स्ट देखिए बहुत इंपॉर्टेंट शेयर है जो कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी शॉर्ट फॉर्म HPCL, बड़े कंपनी है और लास्ट एक साल की बात करें, छः महीने की बात करें, बहुत अच्छा रिटर्न दिया था। दोस्तों आपको याद होगा इस बार कंपनी क्वार्टरली रिजल्ट के साथ अपने शेयर होल्डर के लिए बोनस इशू का भी डिक्लेयर किया था, मतलब bonus issue one is to two ratio में, जिसका एक स्टेट जो है देखते ही देखते पहुंच चुका है। आपके हाथ में अभी ज़्यादा टाइम भी नहीं है, आज तो फिलहाल अठारह तारीख हो चुका है, तो आपके हाथ में सिर्फ दो दिन बाकी है, उन्नीस और बीस। ये दो दिन में अगर आपने परचेस किया HPCL का शेयर, तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बनेंगे ये बोनस पाने के लिए, ठीक है। ये बोनस का थोड़ा सा ब्रेकडाउन मैं आपको समझा देता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। बहुत लोग को लगता है कि वन इस टू टू मतलब स्प्लिट की तरह, तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल ही डिफरेंट है। बोनस और स्प्लिट एकदम ही डिफरेंट है। स्प्लिट में बेसिकली फेस वैल्यू स्प्लिट होता है और बोनस में दूसरा चीज़ मैं आपको एक बार समझा देता हूँ, पहले आप अच्छे से सुन लीजिए। HPCL की सपोज आपके पास दो शेयर हैं और कंपनी यहाँ पे एक शेयर बोनस देगा, ठीक है, क्योंकि one is to two ratio में अगर आपके पास दो है उसके साथ एक बोनस मिलेगा और ये दो शेयर अगर आप एलिजिबल शेयर होल्डर बने उस केस में बढ़ के हो जाएगा तीन में कन्वर्ट, मतलब दो है तो तीन मिलेगा आपको, चार है तो छः मिलेगा, इसी रेशियो में आपको बोनस अलर्ट होगा। क्लियर हो चुका है। बाकी देखिए अच्छी कंपनी है, लास्ट ऑलमोस्ट कुछ दिनों पे शेयर थोड़ा थोड़ा करके रिकवरी भी हमें देखने को मिला, बट लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे आप जा सकते हो, ठीक है। आज की डेट में इसका मार्केट वैल्यूएशन ऑलमोस्ट 75,000 करोड़ के आसपास पहुंच चुका है। दूसरी बात ये भी है क्योंकि सरकारी कंपनी है, डिविडेंड बहुत अच्छा पे करता है और पी रेशियो की बात करें वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यूड है, मतलब चार के आसपास पी रेशियो आप खुद ही समझ सकते हो कि बहुत ही कम है, ठीक है। बाकी देखिए यहाँ पे बहुत ही प्रॉफिटेबल कंपनी, लास्ट क्वार्टर की रिजल्ट थोड़ा सा डिसेंट आपका था, बहुत सारे सेगमेंट पे तेज़ी भी था, बहुत सारे सेगमेंट पे गिरावट भी हुआ था। ओके नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे एक और सरकारी कंपनी IREDA के बारे में। तो देखिए बहुत सारे क्वेरीज आ रहा था, बहुत सारे सवाल आ रहा था कि सर IREDA के क्या हुआ। चलो ठीक है, दूसरे डिफेंस सेक्टर में या हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर में या अलग अलग सेक्टर में हमने देखा काफ़ी अच्छा तेज़ी था, बट खास करके पीएसयू स्टॉक्स की बात करें और खास करके पावर सेक्टर्स की बात करें, वो कहीं ना कहीं एकदम से ऐसा लग रहा है कि म्यूट हो चुका है, मतलब शेयर में यार मतलब कोई मूवमेंट ही नहीं, एक जगह पे ही रुका हुआ है। तो देखिए कभी कभार ऐसा हो जाता है, जैसे कि आज की डेट पे आपने देखा होगा कि एच एल को लेके Mazagon Dock हो गया, गार्डन रिच हो गया, पारस डिफेंस हो गया, ये सारे शेयर को लेके लोग कितना क्रेजी है, कितना ज़्यादा लोग इसमें इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, बार बार कंपनी में पूछ रहा है कि सर अब बाई करे, कब बाई करे। तो देखिए ऐसा ही मैं बार बार बोलता हूँ कि जब शेयर स्टेबल हो, मेरे बात को ध्यान से सुनिए, जब शेयर स्टेबल हो तब दोस्तों उसमें एंट्री लेना चाहिए, ना कि शेयर चल जाए। जैसे कि आपने देखा होगा IREDA की शेयर लास्ट पाँच दिन पे ना कोई बहुत बड़ा क्रैश या गिरावट हुआ, ना ही कोई बहुत बड़ा तेज़ी हुआ। शेयर देखिए बहुत ही नैरो रेंज के आसपास ट्रेड करा है, एकदम स्टेबल है। और आज की डेट पे जो न्यू यहाँ पे यहाँ पे न्यूज़ आया है, मतलब एकदम फ्रेश न्यूज़ आया है, पहले आप देख लीजिए, यहाँ पे चॉइस इक्विटी ब्रोकिंग नाम करके जो डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनी है, इनके तरफ से एक तो बाई करने का रेटिंग दिया, यहाँ पे आप देख सकते हो बाई कवरेज, बाई करने का रेटिंग दिया, साथ में टारगेट प्राइस भी दिया दो सौ तीन रुपये का। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ, ये जो टारगेट प्राइस दिया ये इन्हें कि मतलब आप कल ही बाई करें परसों आपको दो सौ में पहुँचेगा, ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। यहाँ पे जो भी यहाँ पे टारगेट दिया रहा है लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। तो I think share जरूर जा सकता हो। दूसरी बात ये भी है कि आज की रेट पे tata power की तरह वॉल्यूम हो सकता है थोड़ा सा ड्रॉप जरूर हुआ, बट स्टिल इसका डिलीवरी रेट ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बार बार बोलूँगा कि डिलीवरी रेट को इग्नोर मत कीजिए, क्योंकि बड़े इन्वेस्टर्स क्या खरीद रहा है नहीं खरीद रहा है इसके थ्रू आपको मालूम पड़ता है, ठीक है। क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर्स और कितना है, कितना खरीदता है आप बोलिए ना, हज़ार दो हज़ार, बहुत पैसे वाला रिटेल इन्वेस्टर्स है तो चलो ठीक है एक लाख खरीद लिया। बट यहाँ पे देखिए जब करोड़ों के ऊपर यहाँ पे डील होता है ना, तो उस केस में मैं बोलूँगा बड़े इन्वेस्टर्स यहाँ पे आपको मालूम पड़ता है डिलीवरी रेट को देख के, ठीक है। तो डिलीवरी रेट जो है IREDA का लगातार इंक्रीज हो रहा है। अब ऐसा दिन होगा कि सडनली इसमें ब्रेकआउट होगा और आप लोग मिस कर जाएंगे, जो कि अक्सर ऐसा होता है। आप लोगों ने देखा होगा कि कोई शेयर सडनली ऐसे स्पाइक किया। IREDA की केस में बोलूँगा वेट कर जाइए, वेट एंड वॉच की स्ट्रेटेजी अपनाइए, इन्वेस्ट करना तो कीजिए, बट आपके पास अगर शेयर है तो वेट कीजिए, सेल मत करना एटलीस्ट, ठीक है। और शेयर देखिए कोई बहुत ज़्यादा ड्रॉप भी नहीं हुआ, ऐसे नहीं कि बहुत गिरावट हो रहा है चलो ठीक ऊपर नहीं जा रहा है बट गिरावट ऐसा बिल्कुल नहीं है, शेयर एक जगह स्टेबल है, तो ये अच्छी बात है। यहाँ पे देखिए आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है।
ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे टाटा टेक्नोलॉजी। ये शेयर भी हमने देखा लगातार जब से लिस्ट हुआ, एक्चुअली टाटा टेक्नोलॉजी और IREDA एक ही साथ लिस्ट हुआ, एक दो दिन की छोड़ छोड़ के। तो IREDA जहाँ पे बहुत अच्छे रिटर्न दिया, पर टाटा टेक्नोलॉजी लिस्ट होने के बाद से ही तो हमने देखा लगातार इसमें क्रैश हो रहा है, गिरावट हमें देखने को मिला। बट हाँ, लास्ट कुछ दिनों पे हज़ार के एटलीस्ट नीचे नहीं पहुंचा, ठीक है। आज की डेट में देखिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, पहले आप डेट देख लीजिए, ये देखिए ये शाम के वक्त का न्यूज़ है, मतलब इसका इंपैक्ट आपको कल ही देखने को मिलेगा। Tata Tech launches second edition of Innovent Hackathon in partnership with Microsoft and Tata Motors. ये दोनों कंपनी एक तो बहुत ही ग्लोबल, मैं बोलूँगा बहुत ही ग्लोबल लेवल की बड़े कंपनी, और दूसरा इंडिया की एक डोमिनेट कंपनी ऑटोमोबाइल सेक्टर की टाटा मोटर्स। ये दोनों के साथ देखिए यहाँ पे एक पार्टनरशिप हुआ, ठीक है, अच्छी कंपनी है। सेम चीज़ बोलूँगा तो टाटा ग्रुप को कभी अंडर एस्टिमेट मत करना, एक्सीलेंट कंपनी है, एक्सीलेंट ग्रुप ग्रुप है, बहुत ही फ्यूच यहाँ पे फ्यूचरिस्टिक कंपनी है। कंपनी की परफॉर्मेंस की बात करें, मैं आपको वो दिखाना चाहता हूँ, लास्ट क्वार्टर में थोड़ा सा ख़राब था और जिसके चलते शेयर में हो सकता है कि कोई बहुत बड़ा हमें जंप देखने को नहीं मिला, बल्कि थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला। बट स्टिल कंपनी देखिए हज़ार के नीचे नहीं गया। मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, एक बार सडनली निकल गया था, बट जैसे ही नीचे पहुंचा उसमें बायर्स एक्टिवेट हुआ, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखिए कंपनी अच्छी कंपनी है, अगर आपको बाई करना है तो मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बोलूँगा पहले शेयर को एक हज़ार पचास और दूसरा ग्यारह सौ, इसके ऊपर जाने दीजिए, उसके बाद एंट्री लेना। अदरवाइज शेयर जब नीचे गिर जाएगा हज़ार के नीचे, उस लेवल पे आप चाहे तो इसमें एंट्री ले सकते हो, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे आईपीओस के जीएमपी के बारे में। चलिए फटाफट देख लेते हैं जितने भी आईपीओस अभी मार्केट में एक्टिव है, जैसे कि शिवालिक पावर कंट्रोल। अरे बाप रे, मैं आपको कुछ टाइम पहले ही बोल रहा था, आज से लगभग कुछ हफ्ता पहले ही, ये देखिए आज के रेट में ना कोई कंपनी के आगे पीछे अगर पावर, रिन्यूएबल, ग्रीन इस टाइप की वर्ड लगाओ, उसका तो मतलब भाई साहब चौथे आसमान में पहुंच जाएगा प्रीमियम। अब देखिए आज पहले ही इसका प्राइस बैंड अनाउंसमेंट हुआ, 170% के प्रीमियम में पहुंच चुका है, ठीक है। उसके बाद देखिए मेडिकामेंट ऑर्गेनिक्स जो कि एक सौ छिहत्तर परसेंट के premium, very good. Stanley IPO पैंतीस परसेंट के प्रीमियम, विनी इमिग्रेशन पैंतीस परसेंट के प्रीमियम, बहुत सारा आईपीओ, बहुत सारा आईपीओ। एन न्यूट्रिका जो कि 118 की प्रीमियम चल रहा है, जेम इन्वेरो जो कि बिरासी परसेंट की प्रीमियम चल रहा है, very good. D development engineer जो कि मेनलैंड आईपीओ है, उनतालीस परसेंट की प्रीमियम। डरलेक्स टॉप सरफेस जो कि 41 परसेंट की प्रीमियम, फैल्कॉन टेक्नो प्रोजेक्ट आठ साढ़े आठ परसेंट की प्रीमियम, आसान लोन तैंतीस परसेंट की प्रीमियम, जीपे सोलर एक सौ अठहत्तर परसेंट की प्रीमियम, यूनाइटेड कॉटफैब पच्चीस की प्रीमियम। और आज की डेट पे इक्शिगो आईपीओ बाजार में एक बहुत अच्छा एंट्री ले चुका है ऑलमोस्ट 48 परसेंट प्रीमियम के साथ, वेरी गुड। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों hudco की शेयर के बारे में। पर उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। और आप सभी को दोस्तों मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, नेक्स्ट वीडियो जो आएगा हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेगमेंट साढ़े दस की वीडियो, जिसमें हम मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट, पूरे दिन के लेटेस्ट अपडेट, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफ एस डी एस का डेटा कंप्लीट इस एक वीडियो में आपको मिल जाएगा, उसको मिस मत करना, ठीक है, वो जरूर देखना। लगभग वही पौने ग्यारह से लेकर ग्यारह पचास, सॉरी दस पैंतालीस से लेकर दस पचास के भीतर आपको मिल जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें hudco, तो hudco की शेयर में भले ही आज गिरावट हुआ, बट यहाँ पे कंपनी की तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आया। पहले मैं आपको एक बार टाइम दिखा देता हूँ, मतलब डेट एंड टाइम। अरे किधर गया, हाँ अच्छा, ये ड्यूरिंग मार्केट का ही न्यूज़ है। Hudco share in focus as Navratna PSU raise 200 million dollar, 200 million dollar मतलब अप्रॉक्सीमेटली वही 1650 करोड़ के आसपास, ठीक है। कंपनी यहाँ पे फंड रेज करेगा, वेरी गुड, अच्छी कंपनी है। और रिसेंट टाइम में हमने देखा भी है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के थ्रू कंपनी को बहुत फ़ायदा भी मिल रहा है, जिसके चलते शेयर में एकदम से ब्रेकआउट भी हुआ था और शेयर अपना ऑल टाइम हाई को टच भी किया था। चलो ठीक है, आप देखिए कोई शेयर हमेशा तो जा नहीं सकता, इसके पहले मैं आपको बार बार बोल चुका हूँ, शेयर जाएगा ऊपर, थोड़ा कंसोलिडेट करेगा, उसके बाद फिर से ब्रेकआउट देगा, ठीक है। तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है, जब शेयर कंसोलिडेट करें तभी इन्वेस्ट करना। ओके, लास्ट एंड फाइनल आखिरी अपडेट है दोस्तों, Mazagon Dock ship builder limited. तो क्या करना चाहिए? लास्ट डे चौदह परसेंट की तेज़ी, आज साढ़े सात परसेंट की तेज़ी, साथ में ऑल टाइम हाई को भी टच किया। तो दोस्तों जैसे कि आपको मैं IREDA tata power की केस में एक चीज़ आपको मैं दिखा रहा था, क्या दिखा रहा था अब याद कीजिए, मैं आपको डिलीवरी का रेट दिखा रहा था, जिसके थ्रू मालूम पड़ता है कि बड़े इन्वेस्टर्स क्या इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं एक्चुअल में, या बस ऐसे ही बस मतलब आप बोल सकते हो कि आ, लोगों को दिखाने के लिए तेज़ी। तो देखिए आज की रेट में नॉट आउट वॉल्यूम बहुत बढ़िया था, एक करोड़ से ज़्यादा अक्सर होता नहीं है। बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे डिलीवरेबल परसेंटेज ओफ बहुत कम, बहुत कम, मतलब साढ़े दस परसेंट। आप इमेजिन कीजिए साढ़े दस परसेंट की डिलीवरी रेट। तो मतलब यहाँ पे बेसिकली आज की डेट में जो हो रहा है शेयर में वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आप बोल सकते हो कि ऑपरेटर भी यहाँ पे गेम कर सकता है, हो सकता है कि बस ऐसे ही रिटेल इन्वेस्टर्स को ट्रैप करने के लिए तेज़ी हो रहा है, ये भी हो सकता है। बट हाँ, लॉन्ग टर्म के लिए अल्टीमेटली मैं बोलूँगा कंपनी अच्छी कंपनी है और जो समझदार इन्वेस्टर्स हैं, आज से लगभग कुछ महीने पहले की बात है, ज़्यादा पुराने बात नहीं है, जब शेयर चल रहा था दो हज़ार, अठारह सौ, उन्नीस सौ, इक्कीस सौ के आसपास, बहुत बार सबको रिकमेंड किया था। देखिए लोग इन्वेस्ट नहीं किया था। मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, पहले आप ध्यान से देखिए, मेरे बात को सुनिए, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा मैं क्यों बोल रहा हूँ ये पेशेंस रखिए, पेशेंस रखिए। देखिए शेयर जो है लास्ट टाइम इसमें तेज़ी मालूम है कब हुआ था? सितंबर के महीने पे। ये देखिए सितंबर के महीने, उसके बाद पूरा का पूरा 2023, 24 आधा तक, ये देखिए अप्रैल तक पूरा शेयर एकदम फ्लैट, ऑलमोस्ट सात से आठ महीना। उसके बाद देखिए जब सडनली तेज़ी दिया, सीधा हंड्रेड परसेंट रिटर्न। तो यही बात मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि देखिए आज की रेट में भले ही IREDA की शेयर में कोई बहुत बड़ा तेज़ी नहीं हो रहा है, आईआरएफसी के अंदर, आरवीएनएल के अंदर तेज़ी नहीं हो रहा है, बट थोड़ा इन्वेस्ट करने के साथ साथ पेशेंस रखने से आपको फ्यूचर में एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है। और यहाँ पे डिलीवरी रेट लगातार हमें इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है, कभी फोर्टी परसेंट कभी फिफ्टी परसेंट, यानी बड़े इन्वेस्टर्स जो है माल उठा रहा है। जिस दिन यहाँ पे ब्रेकआउट देगा सीधा सीधा Mazagon Dock एच एल की तरह ब्लास्ट होगा, सूट अप होगा, जिस वजह से मैं बोलूँगा होल्ड कीजिए, ठीक है। बाकी Mazagon Dock को इमीडिएटली जरूरत नहीं है, पहले शेयर को स्टेबल होने दीजिए, उसके बाद इन्वेस्ट कीजिए, ठीक है। फिलहाल दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।